हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, हिन्दी भाषा एवं संस्कृति जो कि बीए, बीएससी और बीकॉम के सभी छात्रों के लिए है, इस वाले सीरीज को आज हम प्रारंभ करने जा रहे हैं हिन्दी भाषा एवं संस्कृति को। और इसके अंतर्गत आज के सेशन में हम दो टॉपिकों पर डिस्कस करेंगे। दो टॉपिकों के जितने महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन हो सकते हैं उन पर हम फटाफट यहाँ पर दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं डायरेक्टली सेशन बिना टाइम गवाए, क्योंकि सभी आवश्यक बातें जितनी भी बातें करनी थी हम इससे पहले वाले सेशनों में अच्छे से कर चुके हैं। इस सेशन में फिर से बता रहा हूं कि दो आ, हिन्दी भाषा एवं संस्कृति वाले सब्जेक्ट के अंतर्गत जो फर्स्ट इकाई है और फर्स्ट इकाई के दो टॉपिकों को हम कवर करेंगे। पहला टॉपिक होगा श्रीमद् भागवत गीता के अंतर्गत कर्म योग से संबंधित जितने प्रश्न हो सकते हैं एमसीक्यू फॉर्मेट में। इसके अलावा जागो फिर एक बार, है ना, जागो फिर एक बार जो कि निराला जी द्वारा, निराला जी द्वारा लिखित है, इन दोनों पर जितने आवश्यक और महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकते हैं उन पर हम डिस्कस करेंगे। नए स्टूडेंट को बता दूं जो पहली बार हमको अटेंड कर रहे हैं या पहली बार हमारा सेशन देख रहे हैं, दोस्तों हमारे द्वारा बीए के सभी सब्जेक्टों को पूरे विस्तार पूर्वक इसी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर ही पढ़ाया जा रहा है। प्लेलिस्ट में जाकर के आप हमारे सभी सब्जेक्ट्स को विजिट कर सकते हैं। आपके अनुसार, आपके सिलेबस के अनुसार आप अपने सब्जेक्ट जो है फ्री ऑफ कॉस्ट वहां से वॉच कर सकते हैं और नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में एक्चुअली जाना होगा। चलिए आज के सेशन का सबसे पहला प्रश्न है कि गीता का वक्ता कौन है। क्या प्रश्न है? गीता का वक्ता कौन है? चार ऑप्शन है, संजय, विदुर, अर्जुन या फिर श्री कृष्ण। तो दोस्तों यहां पर ऑप्शन आपका ए करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि गीता का वक्ता, गीता का ज्ञान तो कृष्ण ने दिया था अर्जुन को, लेकिन वक्ता अर्थात आपको पता होगा कि जब रणभूमि में महाभारत युद्ध प्रारंभ होने वाला था उससे जस्ट पहले कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान दिया था, है ना। तो ये गीता का ज्ञान का जो है संजय को एक वरदान था, या कहें कि संजय जो है धृतराष्ट्र को एज इट इज रणभूमि में क्या चल रहा है वो पूरा संजय संजय जो है धृतराष्ट्र को, अर्थात कि जो कौरवों के राजा थे, है ना, उनको धृतराष्ट्र को पूरी पिक्चर बता रहे थे कि पूरा बखान कर रहे थे कि एक्चुअल में रणभूमि पर अभी चल क्या रहा है। तो इसलिए कहा गया है कि संजय ही जो है गीता का वक्ता था। क्लियर है? तो संजय ही गीता का वक्ता, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गीता में भगवान ने कुल कितने श्लोक बोले थे? <clears throat> गीता में भगवान ने कुल कितने श्लोक बोले थे? पांच सौ चौपन, छह सौ छिहत्तर, पांच सौ इठहत्तर या पांच सौ अस्सी। इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा दोस्तों पांच सौ चौहत्तर। कितने? पांच सौ चौहत्तर, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गीता में कितने अध्याय और कितने श्लोक है? देखिए यहां पर पूछा गया गीता में कुल कितने श्लोक बोले गए थे, ठीक है ना। तो एक एक शब्द आपको यहां पर याद रखना पड़ेगा। श्लोक कितने बोले गए थे? पांच सौ चौहत्तर। अब यहां पूछा गया है कि गीता में कितने अध्याय थे और कितने श्लोक हैं। तो श्लोक तो आपको पता चल चुका है पांच सौ चौहत्तर, ठीक है ना। अब देखिए यहां पर कितने अध्याय, ऑप्शन ए में दिया गया है कि पंद्रह अध्याय और दो दो सौ श्लोक या अठारह अध्याय सात सौ उन्नीस अध्याय एक श्लोक और पच्चीस अध्याय पांच सौ श्लोक। तो ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों करेक्ट हो रहा है बी, अर्थात कि ऑप्शन बा करेक्ट हो जाएगा। 18 अध्याय और 700 श्लोक गीता में बोले, कुल गीता में बोले गए थे। अब यहाँ पर एक छोटी सी कंफ्यूजन आपके दिमाग में ये आ सकती है, सर अभी आपने बताया कि भगवान ने कुल कितने श्लोक बोले, पांच अब यहाँ नीचे 700 कैसे हो गए? तो मेरे दोस्तों गीता में श्लोक सिर्फ श्री कृष्ण ने ही नहीं बल्कि अर्जुन ने भी अपने सवालों के रूप में कुछ श्लोक अर्जुन ने भी बोले थे। तो अर्जुन और कृष्ण दोनों के श्लोकों को मिला करके कुल गीता में जो श्लोक है वो 700 श्लोक है। वो कितने अध्याय में है? 18 अध्याय में, 18 चैप्टर में। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, गीता में श्लोकों के कुल कितने चरण हैं, मतलब कितने सूत्र में बोले गए थे, श्लोक के कितने चरण थे? 1500, 1800, 2800 चरण या 3200 चरण। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार में से ऑप्शन सा करेक्ट हो जाएगा। अट्ठाईस चरण जो है गीता में श्लोक के बोले गए थे। चलिए अगला प्रश्न है, महाभारत में युद्ध, महाभारत युद्ध में कुल सेना कितनी थी? महाभारत का जो युद्ध हुआ था इसमें कुल सेना कितनी, कितनी सेना ने भाग लिया था? दोनों पक्षों की सेना की बात हो रही है यहाँ पर, है ना, दोनों पक्षों की सेना की, दोनों पक्षों की सेना की चारों ऑप्शन है दोस्तों, चार ऑप्शन देखे देखिए, उनचालीस हजार, उनचालीस लाख छत्तीस हजार छह सौ फर्स्ट ऑप्शन में, दूसरे में है चार लाख पांच हजार या दो लाख दस हजार या तीन लाख एक हजार। दोस्तों इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, उनचालीस हजार उनचालीस लाख छत्तीस हजार छह सौ सैनिकों ने भाग लिया था इस पूरे महायुद्ध में, महाभारत में। क्लियर? इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महाभारत का युद्ध कितने दिन चला था? महाभारत का युद्ध कितने दिन चला था? ऑप्शन चार दिन, पंद्रह दिन, सोलह या अठारह दिन। ऑप्शन द करेक्ट हो जाएगा, अठारह दिन महाभारत का युद्ध चला था। ठीक है ना। तो ये छह प्रश्न थे आपके कर्म योग से संबंधित या कहें कि श्रीमद् भागवत गीता से संबंधित जो कि आवश्यक थे। प्रश्न तो और भी लिए जा सकते थे दोस्तों यहाँ से, लेकिन आवश्यक और महत्वपूर्ण प्रश्न बस इतने आपको विशेष रूप से बस ये याद रखना है कि महा जो गीता थी है ना, श्रीमद् भागवत गीता है, उसके में कितने चरण थे या उसमें कितने श्लोक थे, उसमें कितने भाग थे, ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है। लेकिन छह प्रश्न मैं आपको यहाँ पर इसको इसके दे रहा हूं, ये छह प्रश्न आपको अच्छे से याद होना चाहिए, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। <clears throat> अगला प्रश्न अर्थात कि अगले पार्ट से निराला जी द्वारा लिखित जागो फिर एक बार, क्लियर है। चलिए, निराला की पहली काव्य रचना कौन सी है?
निराला जी की पहली काव्य रचना कौन सी है? चार ऑप्शन है, संध्या सुंदरी, जूही की कली या राम की शक्ति पूजा या अनामिका। पहली रचना पूछ रहे हैं, पहली रचना है ना, तो ऑप्शन यहां पर बी करेक्ट हो जाएगा। जूही की कली निराला जी की पहली काव्य रचना थी। अगला प्रश्न है, महाप्राण की उपाधि किस कवि के नाम के साथ जोड़ी जाती है? महाप्राण की उपाधि, यहां पर आपको शब्द याद रखने, महाप्राण की उपाधि किस कवि से संबंधित है, किस कवि के साथ जोड़ी जाती है? मैथिली शरण गुप्त जी के साथ में, या भारतेंदु हरिश्चंद्र, या सूर्यकांत सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के साथ, या फिर या फिर नागार्जुन जी के साथ। ऑप्शन सा करेक्ट हो जाएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के साथ में। अगला प्रश्न है, किसके किसके नवीन छंद को देखकर रबड़ छंद कहकर मजाक उड़ा गया था? किसके छंद को देख करके रबड़ रबड़ छंद बोल करके उस छंद का मजाक उड़ाया गया था? किनका छंद था वो? अज्ञेय निराला जी का और या जगदीश गुप्त का या धर्मवीर भारती का। चार ऑप्शन, चारों में दोस्तों ऑप्शन आपका बी करेक्ट हो जाएगा। निराला जी के जो जब नवीन छंद की रचना उन्होंने की थी तो उस छंद को रबड़ छंद कहकर के उनके छंद का मजाक उड़ाया गया था। अगला प्रश्न है, कुकुरमुत्ता किसकी रचना है? कुकुरमुत्ता किसकी रचना है? निराला जी की, मुक्तिबोध की, नरेश मेहता की या केदारनाथ अग्रवाल की? कुकुरमुत्ता क्लियर है निराला जी की, आपने कई बार इसको पढ़ा भी होगा, है ना, कई बार आपने इसको पढ़ा भी होगा। चलिए अगला प्रश्न है, जागो फिर एक बार कविता में डॉट डॉट का भाव निहित है। यहां पर रिक्त स्थान की पूर्ति आपको करना है। चार ऑप्शन है, राष्ट्रीय नवजागरण, सेकंड है राष्ट्रीय एकता, थर्ड है राष्ट्रीय भाषा या फिर राष्ट्रीय भक्ति। क्या होगा दोस्तों? जागो फिर एक बार कविता में राष्ट्रीय नवजागरण का भाव है या राष्ट्रीय एकता का है या राष्ट्रीय भाषा या फिर राष्ट्रीय भक्ति का? तो दोस्तों राष्ट्रीय नवजागरण का भाव इस कविता में समाहित किया गया है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, जागो एक फिर एक बार कविता में कविता के आंदोलन की पृष्ठभूमि पर, तो किसके आंदोलन की पृष्ठभूमि पर? सामाजिक समानता की प्राप्ति के लिए या स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए या आर्थिक मुक्ति की प्राप्ति के लिए या फिर अंग्रेज भगाओ के लिए? तो दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट बी, स्वतंत्रता प्राप्ति के आंदोलन की पृष्ठभूमि पर ये जागो फिर एक बार कविता सृजित की गई थी, लिखी लिखी गई थी, ठीक है ना। क्योंकि उस समय स्वतंत्रता का दौर चल रहा था और उसी दौर में स्वतंत्रता से प्रेरित होकर के या कहे कि राष्ट्रभक्ति से प्रेरित होकर के स्वतंत्रता के आंदोलनों की पृष्ठभूमि पर यह कविता लिखी गई थी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, गुरु गोविंद सिंह के गुरु थे, किसके गुरु थे? देखिए ईसाइयों के गुरु थे, जैनों के गुरु थे, सिखों के गुरु थे या बौद्धों के गुरु थे। कभी कभी ऐसे मजाक करने वाले प्रश्न भी आ जाते हैं एग्जाम में, देखने को मिल जाते हैं, है ना, जहां पर आपको कोई कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर। अगला प्रश्न है, भारतीयों को किसका रूप माना गया है? भारतीयों को किसका, बहुत प्यारा एक क्वेश्चन है ये।
एकदम सिंपल है लेकिन प्यारा क्वेश्चन है। देखिए, भारतीयों को किसका रूप माना गया है? कंफ्यूज कर सकता है। शिव का रूप माना गया है, ब्रह्मा का, या फिर इंद्र का, या विष्णु का। तो दोस्तों, भारतीयों को भारतीयों को हिंदू धर्म के अंतर्गत भारतीयों को ब्रह्मा का रूप माना गया था, क्योंकि सृष्टि की रचना ब्रह्मा जी के द्वारा की गई थी। क्लियर है? इसलिए ब्रह्मा जी का ही रूप भारतीयों को यहाँ माना जाता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, सत श्री अकाल किस धर्म से संबंधित है? चार धर्मों के नाम, सिख धर्म, इस्लाम धर्म, मानव धर्म या सनातन धर्म। सिख धर्म से संबंधित है सत श्री अकाल, हर कोई जानता है, सब जानते लगभग। तुम हो महान, तुम हो महान, तुम सदा हो महान, ये भारतीयों में किसका महामंत्र है? तुम हो महान, तुम हो सदा, तुम सदा हो महान, ये किसका मंत्र था? किसका? महात्मा गांधी का था, ऋषि मुनियों का था, गुरु गोविंद सिंह का था या स्वामी दयानंद का था? तो मेरे दोस्तों ये मंत्र जो है ऋषि मुनियों का था। किसका था? ऋषि मुनियों का था, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न लेंगे। अगला प्रश्न है, मृत्युंजय व्योमेश के समान, मृत्युंजय व्योमेश के समान में मृत्युंजय किसे कहा गया है? मृत्युंजय किसे कहा गया है? सिंपल बात है, भगवान शिव को। ठीक है ना? चार भगवान के नाम दिए जाएंगे, भगवान शिव को, भगवान श्री कृष्ण को, भगवान विष्णु को या फिर रावण को। तो यहां पर ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, भगवान शिव को ही जो है मृत्युंजय कहा गया है। चलिए अगला प्रश्न लेंगे। अगला प्रश्न है, तीन ताप किसे, कौन कौन से हैं? तीन ताप कौन कौन से हैं? ऑप्शन दिए गए हैं दैहिक, वैदिक और भौतिक, या फिर लौकिक, अलौकिक और आध्यात्मिक, या फिर या फिर समुद्री, आकाशी और स्थलीय, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मेरे प्यारे दोस्तों जो तीन ताप कहलाते हैं वो दैहिक, दैविक और भौतिक कहलाते हैं, अर्थात कि ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जागो फिर एक बार कविता के रचयिता कौन है? आप जानते हैं त्रिपाठी साहब है, ठीक है ना, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी है। चलिए ऑप्शन इसका बी करेक्ट। अगला प्रश्न है, सवा लाख पर एक को चढ़ाऊंगा की घोषणा किसने की थी? सवा लाख पर एक चढ़ाऊं तब गुरु गोविंद सिंह नाम कहा हूं। पूरी का पूरा तो यही है ना श्लोक, ठीक है ना, इसलिए इसका ऑप्शन डायरेक्टली सा करेक्ट हो जाएगा, श्री गुरु गोविंद सिंह। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, समाप्त। तो इन दो पार्ट के अंतर्गत जितने आवश्यक प्रश्न हो सकते थे, दो पार्ट कौन कौन से दोस्तों? दो पार्ट में एक श्रीमद् भागवत गीता का कर्म योग और जागो फिर एक बार कविता, इन दोनों के अंतर्गत ये 20 प्रश्न महत्वपूर्ण थे। इन 20 प्रश्न पर इस सेशन में, छोटा सा सेशन में हमने चर्चा की है। अगला जो सेशन होगा हमारा, उसमें हम बात करेंगे दोपहर का भोजन, एक इससे आ, कुछ प्रश्न लेंगे और एक होगा गिल्लू, ठीक है ना। तो इन दोनों से गिल्लू जो कि महादेवी वर्मा जी के द्वारा लिखित है, तो इन दोनों पर हम एक छोटा सा इस, जिसे आज ही सेशन हुआ है, छोटा सा इसी प्रकार का एक सेशन और लेंगे, जिसके माध्यम से दोस्तों हमारी फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। क्लियर है? फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाएगी, फिर सेकंड यूनिट पर मूव करेंगे। चलिए मिलेंगे अगले सेशन में। हाँ, जो स्टूडेंट नए हैं जिनको नहीं पता, जिनका डाउट है कि आ, सर कहाँ से और किस प्रकार से प्लेलिस्ट पर जाया जाता है या आपके सेशन हम कंप्लीट या फ्री ऑफ कॉस्ट जो है आ, कैसे देख सकते हैं, है ना, और कैसे नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, वो दोस्त एक छोटा सा वीडियो क्लिप उसको देख लीजिए, जहां से आपको प्लेलिस्ट में जाने में आसानी होगी। प्लेलिस्ट में किस प्रकार जाना चाहिए आपको, उसमें आइए छोटा सा वीडियो क्लिप है, मैं प्ले कर रहा हूं यहीं पे, ये आपकी मदद करेगा, ठीक है ना। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। हमारे सेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। दोस्तों आप ये मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर ये सेशन जो चल रहा है जैसा आप अभी अपने मोबाइल पर देख पा रहे हैं, इसके जस्ट नीचे आपको दिख रहा है दोस्तों यहाँ LODHAJI CLASSES और सब्सक्राइब का बटन लिखा, सब्सक्राइब लिखा हुआ है। तो इसी सब्सक्राइब पर दोस्तों वीडियो को लाइक करके और सब्सक्राइब को क्लिक करना है सबसे पहले, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है। क्लियर है। इसके तुरंत बाद में आपको जो LODHAJI CLASSES लिखा हुआ दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करना है, LODHAJI CLASSES पर क्लिक करना है ना, सब्सक्राइब पर क्लिक नहीं बल्कि LODHAJI CLASSES पर क्लिक करना है। जैसे ही LODHAJI CLASSES पर क्लिक करेंगे आप, अर्थात कोचिंग के नाम पर क्लिक करेंगे तो वहां ऊपर आपको ये लाइन दिख रही है दोस्तों, इस लाइन पर, इस लाइन में आपको देखिए यहाँ पर एक प्लेलिस्ट का बटन दिख जाएगा, प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्लेलिस्ट पर आप क्लिक करते हैं आपके सभी सब्जेक्ट, जितने भी सब्जेक्ट हम पढ़ा रहे हैं सारे सब्जेक्ट आपके सामने आ चुके हैं। इसमें एक सिद्धांत वाला सब्जेक्ट, इस पे हमने क्लिक किया, क्लिक करते देख पा रहे हैं आपकी सभी सेशन, सभी लेक्चर क्रम से खुलकर आपके सामने आ चुके हैं, B F one two three four five इस प्रकार से, ठीक है ना। नोट्स भी आप आसानी से जो सेशन आप अभी देख रहे हैं उसी के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे आप लोग, डिस्क्रिप्शन यहां से ओपन होती है, बहुत से स्टूडेंट को पता नहीं है। यहां पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए डिस्क्रिप्शन खुलकर आपके सामने आ चुकी है, डिस्क्रिप्शन खुल के आपके सामने आ चुकी है। यहां पर फुल स्क्रीन, फुल डिस्क्रिप्शन नहीं खुलती है, इसके लिए आप क्या करेंगे, ये मोर लिखा हुआ है दोस्तों, इस मोर पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आपने मोर पे क्लिक किया वैसे ही आपको फुल जो डिस्क्रिप्शन होती है वो आपके सामने आ जाती है और यहाँ डिस्क्रिप्शन में आप आसानी से सभी लिंक हमारी देख पाएंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है डाउनलोड पीडीएफ नोट्स हियर, यहाँ पर क्लिक करके आसानी से आप बहुत ही आसानी से यहाँ से डाउनलोड नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं।